नमस्कार दोस्तों, आपका मेरे चैनल में हार्दिक स्वागत है। लोगों को अक्सर सपने आते रहते हैं और उनमें तरह तरह की चीज़ें वो सपनों में देखते हैं और यह एक ऐसा रोज का ही नियम होता है कि आदमी कोई ना कोई सपना अवश्य देखता है। लेकिन कुछ लोगों को ज़्यादातर सांप के ही सपने आते हैं और सांप के सपने आने के भी कई कारण होते हैं। सांपों के सपने अधिकतर इसलिए आते हैं क्योंकि जो चीज़ हमने देखा होता है कई बार वही चीज़ हमें सपने में भी दिखाई देता है। परंतु हमारे जीवन में सांप और मानव का रिश्ता सृष्टि काल के प्रारंभ काल से चला आ रहा है, यानी यह आदिकाल से संबंध ऐसा है जो कि मनुष्य और सांप के बीच में है। भारतीय धर्म शास्त्रों और हिंदू शास्त्रों पुराणों में सांप से जुड़ी बहुत सारी कथाएं बताई गई हैं और हिंदू शास्त्रों में सांप को बहुत पूजनीय माना गया है। भगवान शिव के गले में भी आपने सांप को देखा होगा जो कि हार स्वरूप उनके गले में पड़ा रहता है तथा विष्णु भगवान को भी आपने शेषनाग यानी सांप की सैया पर देखा होगा। अगर आप व्यवहारिक रूप से देखेंगे तो पता चलेगा कि जहां एक ओर सांप को बहुत पूजनीय माना गया है, वहीं उससे जुड़ी हुई बहुत सारी बातें बताई गई हैं जो कि आपके व्यवहारिक जीवन में शुभ अशुभ से जुड़ी हुई हैं। यदि धोखे से भी आपको अगर साक्षात सांप नजर आ जाए या सामने आ जाए तो आप डर के मारे घबरा जाएंगे और यहाँ तक कई बार ऐसा होता है कि आप सपने में सांप देख लें तो भी आप घबरा कर उठ जाते हैं और आपकी नींद टूट जाती है। तो आज मैं आपको सपने में सांप दिखने के क्या रहस्य हैं तथा आपके जीवन में सांप का क्या महत्व है, यदि आप सपने में सांप देखें तो उसके शुभ और अशुभ क्या कारण होते हैं तथा किस तरह का सांप यदि आप देखें तो क्या होगा और किस परिस्थिति में आप सांप को सपने में देख रहे हैं, उन सब के क्या अच्छे या बुरे संकेत होते हैं, वह सब आज मैं इस video में आपको बताऊंगा। लेकिन उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, यदि आप पहली बार मेरे इस चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, video को लाइक कर दीजिएगा और ज्यादा से ज्यादा यह video फेसबुक व्हाट्सएप में शेयर कर दीजिएगा। तो चलते हैं, जानते हैं कि सपने में सांप देखने के क्या रहस्य है और उसके क्या अच्छे बुरे संकेत होते हैं या शुभ अशुभ क्या लक्षण होते हैं। तो पहला, यदि आप सपने में किसी सांप को मंदिर में देख लेते हैं या जागृत अवस्था में भी किसी मंदिर में आपको कोई सांप दिख जाए तो इसे शुभ माना जाता है। मंदिर के अंदर सांप को देखना इस बात का संकेत होता है कि आपकी जो मनोकामनाएं होती हैं वह आने वाले समय में जल्दी ही पूर्ण हो जाएंगी। दूसरा, यदि आप शिवलिंग पर लिपटा हुआ सांप देख लें तो यह भी बहुत ही अच्छा संकेत होता है। इसका यह अर्थ होता है कि आपको भगवान शिव का आशीर्वाद मिला है और आपको जीवन में जो भी कार्य के लिए बहुत लंबे समय से इंतजार कर रहे हैं वह कार्य जल्दी ही पूर्ण होगा। तीसरा, यदि आप किसी सांप को पेड़ पर चढ़ते हुए देख लेंगे तो आपके जीवन में जल्दी ही कोई शुभ घटना होने वाली है और यह आपकी तरक्की का भी संकेत है। यदि आप नौकरी कर रहे हैं तो आपको पदोन्नति हो सकती है। यदि आप कोई व्यापारी वर्ग से हैं तो आपके व्यापार में अचानक ही लाभ होने की संभावना होती है।
और साथ ही साथ इसका संकेत यह होता है कि आपको कोई रुका हुआ धन भी आपको मिल सकता है। चौथा, सपने में यदि आप किसी विशेष कार्य के लिए जा रहे हैं और उस समय कोई सांप आपके दाहिने हाथ की ओर से रास्ता काट दे तो यह भी शुभ माना जाता है। यह जागृत अवस्था में भी अगर आपके साथ ऐसा होता है तो भी यह शुभ माना गया है। यह जो संकेत होता है वह बताता है कि आप जिस काम के लिए घर से निकले हैं वह अवश्य पूरा होगा। पांचवा, यदि कोई व्यक्ति जो धन संबंधी समस्याओं से बहुत जूझ रहा है और वह निर्धन व्यक्ति है और वो सांप को पेड़ पर से उतरते हुए देख लेता है तो उसके लिए यह शुभ संकेत होता है। उस व्यक्ति को बहुत ज्यादा धन प्राप्ति का संकेत माना जाता है। छठवां, यदि सपने में मरा हुआ आप सांप देख लेते हैं तो यह अच्छा नहीं माना गया है। इसका यह संकेत होता है कि आने वाले समय में आपको किसी बड़े संकट के साथ जूझना पड़ सकता है। ऐसे स्वप्न के अशुभ प्रभाव से बचने के लिए आपको पांच सोमवार शिव मंदिर में जाकर शिवलिंग पर जल या कच्चा दूध जरूर अर्पित करना चाहिए। सातवां, आप यदि सपने में सफेद सांप देख लें तो यह बहुत शुभ माना गया है। यह धन प्राप्ति का संकेत होता है। आठवां, यदि किसी आवश्यक कार्य के लिए आप घर से निकलते हुए जाते हैं और आप बाएं हाथ की ओर कोई सांप आपका रास्ता काट जाता है तो आपको विशेष सावधान होने की आवश्यकता है। यह बात इस तरह का संकेत देता है कि आप जो भी कार्य करने के लिए जा रहे हैं उस कार्य को पूरे होने में विलंब होगा और आपका कार्य नहीं भी हो सकता है। इसलिए आपको तुरंत घर में वापस आ जाना चाहिए और भगवान शिव से प्रार्थना करने के बाद फिर उस कार्य के लिए घर से निकलें। नौवां, यदि कोई धनवान व्यक्ति सपने में पेड़ पर से सांप को उतरते हुए देख लेता है तो वह उसके लिए बहुत बड़ी हानि होने का संकेत है। यदि आप ऐसा सपना देख लेते हैं तो आपको अपने आर्थिक मामलों में विशेष सावधानी रखने की जरूरत है। दसवां, अगर आपको सपने में सांप दिखाई देता है तो इसे भी अपशकुन माना जाता है। सांप के सपने की व्याख्या अलग-अलग रूप से हर संस्कृतियों में बताई गई है। यदि आपको कोई सपने में सांप दिखाई देता है तो वह इस बात का इशारा कर रहा है कि आपके पास कोई ना कोई बड़ी समस्या आने वाली है। ग्यारहवां, यदि सपने में आप नाग नागिन के जोड़े को प्रेम करते हुए देखते हैं तो यह अशुभ सूचक होता है। यदि आपने साक्षात नाग नागिन को प्रेम करते या प्रणय करते देख लिया है तो वहां से तुरंत हट जाना चाहिए, क्योंकि यह आपके लिए आने वाली बहुत बड़ी हानि की सूचना देता है। बारहवां, सपने में यदि सांप आपका पीछा कर रहा है और आप बहुत घबराए हुए हैं तो आपको यह समझ लेना चाहिए कि आने वाले भविष्य के प्रति आप बहुत चिंतित हैं तथा आपको कोई बड़ी चिंता सताए जा रही है और इसका अर्थ यह भी हो सकता है कि आप बहुत डरे हुए हैं। साथ ही साथ यह भी हो सकता है कि आप किसी सच्ची बात को बताने के लिए डर रहे हैं और उसके लिए आप हिम्मत नहीं जुटा पा रहे हैं, या कोई ऐसा खास राज है जिसके खुल जाने का आपको बहुत डर लग रहा है। कुल मिलाकर ऐसा सपना देखना अशुभ माना गया है। तेरहवां, यदि सपने में आपको कोई सांप डस ले तो यह आपके लिए अच्छा नहीं है, क्योंकि आप जल्दी ही किसी गंभीर रोग से ग्रसित होने वाले हैं या किसी विशेष तरह का कोई बड़ा कष्ट आने वाला है, इसलिए आप तुरंत सतर्क हो जाएं। चौदहवां, यदि सपने में सांप द्वारा दांत दिखाना या काट ले जाने की पोजीशन बनाकर दांत दिखाता है कोई सांप, तो आपको कोई धोखा दे सकता है या कोई व्यक्ति आपको किसी प्रकार से नुकसान पहुंचा सकता है। पंद्रहवां, यदि आप सपने में सांप और नेवले की लड़ाई देखते हैं तो इसका सीधा अर्थ होता है कि आप किसी कानूनी पचड़े में फंसने वाले हैं, आपको कोर्ट कचहरी का चक्कर काटना पड़ सकता है। सोलहवां, यदि आपको सपने में सांप कहीं जाते हुए दिखाई दे या आपको देख करके वह सांप छिप जाता है तो यह आपको समझना चाहिए कि आपके जो पितृदेव हैं वह आपकी रक्षा कर रहे हैं। सत्रहवां, यदि आप रात में सोते समय सपने में सफेद, सुनहरा या कोई चमकीला सांप देखते हैं तो यह आपकी किस्मत खुलने का इशारा होता है और यह भी कहा जाता है कि आपको पूर्वजों का आशीर्वाद मिल रहा है या आपको पूर्वजों का आशीर्वाद मिलेगा। अठारहवां, यदि सपने में बार बार आपको सांप दिखाई देते हैं तो इसका अर्थ यह है कि आपको पितृदोष है या आपके पितृ जो है वह आपसे नाराज हैं, यह इस बात का संकेत देता है। उन्नीसवां, यदि आप सपने में सांप को बिल में जाते हुए देखते हैं तो आपको अचानक धन प्राप्ति हो सकती है या आप जागृत अवस्था में भी ऐसा देखें तो भी आपको धन प्राप्ति का यह संकेत है। और यदि इसके विपरीत बिल से निकलते हुए सांप को देखेंगे तो वह आपके लिए धन हानि का सूचक है। बीसवां, सपने में यदि आप कोई खुदाई करते हैं और फिर कोई सांप आप निकलता हुआ देखेंगे तो समझ लो कि आपको धन मिलने वाला है। आशा करता हूं कि अब आप सपने में सांप दिखने का अर्थ समझ गए होंगे और जो शुभ अशुभ लक्षण हैं उनके बारे में जान गए होंगे। तो जब भी आपको सपने में कोई सांप दिखे तो आप अब समझ सकते हैं और अब आप अपने में सांप नजर आने का अर्थ भी जान गए होंगे। आशा करता हूँ यह जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। यदि आप ऐसी ही जानकारी जानने के इच्छुक हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, video को लाइक कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा यह video व्हाट्सएप फेसबुक में शेयर कर दीजिएगा और जाते जाते कमेंट बॉक्स में जय भोलेनाथ की अवश्य लिख दीजिएगा। धन्यवाद।